जब कोई मनिश का मन अत्यनत दुख्य को चारो तरब अंदकार ही अंदकार दिखाए दे रहा हो, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा हो, तो मनिश स्रीकृष्ण के दोरा बताएगे, गीता ज्यान की ये चंद बाते जरूर सुने, इसके सुने से उसके मन को बहुत रहत मिलती है तो आएगे जहनते है कौन सी ऐसी बाते हैं जो स्रीकृष्ण में अर्जम को महाभार्त यूद के दोरा बताई थी बहुत का पस्चिताब ना तब बहुत की चिंता ना करो वर्तमान चल रहा है भगवान शरी किसम कहते हैं तुमारा क्या गया जो तुम रोते हो तुम क्या लेकर आये थे जो तुमने खो दिया तुमने क्या पैदा किया था जो ना सो गया ना तुम कुछ लेकर आये थे जो भी लिया ही से दिया जो दिया ही प जो भी लिया इसी भगवान से लिया, जो दिया इसी को दिया, खाले आथ आए और खाले आथ चले, जो भी आज तुम्हारा है, कल किसी और का था, पसो किसी और का उबा, तुम इसे अपना समझ कर मगन हो रहे, बस यही प्रसंता तुम्हारे दुखों का कारण है, भगवान कह परिवर्तां संसार का नियाम है। इसे तो म्रत्तु समझते हो। वही तो जीवन है। एक इश्ण में तुम करोणों के स्वाम भी बन जाते हो। दूसरे इश्ण तुम दर्दर हो जाते हो। तेरा मेरा छोटा बड़ा अपना पर है। मन से बिठा दो, विचार से रठा दो किर सब तुमारा है। और तुम सब के हो। भगवान कहते हैं। यह ना सरीर तुमारा है ना तुम सरीर के हो। यह अगनी, जल, वायू, ब्रत्वी और आकास इन पार्टत्वों से बना है। और एक दिन इसी में जाए। परन्तु आत्मा इस्तियर कि तुम क्या हो। भगवान से बिठा कहते हैं। तुम अपने आपको भगवान को अर्पित करें। यहीं सबसे अंसाथा है। जो इसके सारे को जानता है। वो बैद जिनता सोक से सरवता मुक्त रखें। जो कुछ भी तुम करता है। उसे बहवान को अर्पित करता चल। ऐसा करने से तुम सताथ जीवन को अनद अनभव करें। ओ नमो भगवते वास्तित। झाल हाँ वाँ को